माया पुरीशुच तथा मित्र बड़ता सबसे प्राजीन सभ्यता का साक्षी है यह वारानसी शहर यह कल-कल बहती पवित्र गंगा नदी की धारा जिसके समक्षु विद्यमान है यह ललता घार्ट मत्से पुराण में तीर्थों की चर्चा के अवसर पर ललता तीर्थ का बर्णन हमें प्राप्त होता है साथ ही साथ सकंद पुरां की काशी घंड में भी यहां नव दुगा घार्टों का परणन हुदा है वहां भी ललता घार्ट का नाम अंकित है तदोन ललता की थंडूंगा के शवसं निधों पत्रास्ति ललता देवी जित रख्शा करी परा साथ पूच्या प्रयत देन सर्व संपत सम्रिध खए ललता पूज का नांच जा तुपिक नो न जायते जे खिश्न दुद्धी आयां ललतां परिपूच्य वै उमारी वापुर्शो वाकी निधिते वांच दंपादं स्नात्वाच ललिता तिर्थे ललितां प्रणी पत्य वै लभेत सर्वत्य लालित्यम यनवा तत्वानु लप्यचा लभेत सर्वत्य लालित्यम यत्वा तत्वानु लप्यचा गंगा नभी के तटवर्स्थे थै ललता पीत। यहां क्षेत्र रक्षा करने वाली दुद्गा रूबी ललता कौरी का निवासी। जिनकी समीश्वत्यालू सर्वप्रकार संपक्ति लावात पुझा अर्चना करते हैं। इस घाट की सबसे विशेश बात यह है कि यहां शिव के साथ शक्ति के दर्शन में श्रप्धालू लुबलते हैं। घाट के ऊपर गली में मा दुद्गा को समर्पध दीफी ललता का मंदर पे दिमान है। साथ ही साथ यहां काश्ट एवं इंट से बना राज-राजेश्वर मंदर भी स्थापित है। भगवान श्रप को समर्पध काशी में यह मंदर नीपाल के पशुपति मंदर का प्रतीक पूप है। वर्तमान में सुशुभित यह ललता घाट पूप में दी भागों में विभक्त था। रक्षा बशा के वूर से चलें तो नीपाली घाट ललता घाट एवं राज-राजेश्वरी घाट इनका उब्रेद सन 1931 में मोथी चंद्रजी ने किया था। जमान नीपाली घाट एवं ललता घाट के पक्के निर्मान का श्रेयर नीपाल के महलाजा पहादुर्शाह को जाता है। तो वहीं राज-राजेश्वरी घाट के निर्मान का श्रेयर सिद्ध गिरीजी को जाता है। कालांदर में नेपाली एवं राज-राजीश्वरी धाड ललता धाड में ही समाहित हुए ऐसी पान्यता है कि अश्रमास की तुश्वांप्रतियां के दिन ललता दियत में स्ञांकर दीवी के दर्शन करने से शब्धान की सभी मनुकामना है उमनुकी है